नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Electric Arc Welding और Submerged Arc Welding के बीच में क्या डिफरेंस होता है। पहले तो बात करते हैं कि दोनों प्रकार की जो वेल्डिंग है ये दोनों नॉन प्रेशर वेल्डिंग है और फ्यूजन वेल्डिंग है, और इनमें हम फिलर मेटल्स का यूज़ करते हैं। अगर हम बात करें कि कैसे इनमें हीट को जनरेट किया जाता है, उसमें हम इलेक्ट्रिक आर्क का प्रयोग करते हैं। अब बात करते हैं जो Electric Arc Welding है, यह एक मैनुअल आर्क वेल्डिंग प्रोसेस है। अगर आप देखें यहाँ पर पावर सोर्स है जो डीसी जनरेटर या फिर रेक्टिफायर हो सकता है। जो रेक्टिफायर है वो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है, और जिसका एक टर्मिनल जो वर्कपीस या जो टेबल होती है मेटल टेबल उसके साथ कनेक्ट होता है, जबकि दूसरी जो केबल होती है या टर्मिनल होता है वो इलेक्ट्रोड होल्डर के साथ कनेक्ट होता है। अगर हम देखें Submerged Arc Welding, Submerged Arc Welding ये थोड़ी सी अलग है Electric Arc Welding से, क्योंकि एक फ्लेक्सिबल प्रोसेस होती है और एक ऑटोमेटेड प्रोसेस भी है। जो Electric Arc Welding है इसमें जो आर्क है वो विजिबल होती है। अगर आप यहाँ देखें जो येलो कलर में आपको नज़र आ रहा है यह आर्क है जो पूरी तरह से विजिबल होती है, लेकिन Submerged Arc Welding में जो आर्क है वो विजिबल नहीं होती, क्योंकि अगर आप देखें जो फ्लक्स है वो इस होपर की मदद से इसमें इंसर्ट किया जाता है और इस फ्लक्स के नीचे ही इलेक्ट्रिक आर्क होती है। उसके बाद जो नेक्स्ट जो फैक्टर है कि किस टाइप की इलेक्ट्रोड का हम प्रयोग करते हैं। Electric Arc Welding में कोटेड टाइप इलेक्ट्रोड या बेयर इलेक्ट्रोड का प्रयोग किया जा सकता है अगर हम बात करें, लेकिन जो Submerged Arc Welding है इसमें हम बेयर इलेक्ट्रोड का प्रयोग करते हैं। Electric Arc Welding में ओपन एनवायरनमेंट में आर्क को मेंटेन किया जाता है, जबकि Submerged Arc Welding में ग्रेनुलर फ्लक्स के नीचे आर्क को मेंटेन किया जाता है। यहाँ पर कोटेड इलेक्ट्रोड की मदद से फ्लक्स को सप्लाई किया जाता है, जबकि फ्लक्स को कोर्स पाउडर की फॉर्म में प्रिपेयर किया जाता है, फ्लक्स ज्वाइंट के ऊपर स्प्रेड किया जाता है। जैसे आपको ये नज़र आ रहा है पिंक कलर में, यह ज्वाइंट के ऊपर जो है वो फ्लक्स है। Electric Arc Welding में डिपोजिशन रेट कम होता है और साथ में पेनिट्रेशन भी कम होती है, जबकि Submerged Arc Welding में डिपोजिशन रेट ज़्यादा और पेनिट्रेशन वो डीप होता है। Electric Arc Welding की मदद से थिक प्लेट को वेल्ड करने के लिए बहुत से पासिस करने की ज़रूरत होती है कि हमें कई पासिस करने होंगे लेफ़्ट टू राइट या राइट टू लेफ़्ट, लेकिन Submerged Arc Welding में एक सिंगल रन में ही थिक वेल्डिंग की जा सकती है। अगर Electric Arc Welding में हम रिपीटेबिलिटी की बात करें तो वो बहुत ही पुअर होती है और वेल्डिंग ज्वाइंट की जो क्वालिटी है वो भी अच्छी नहीं होती। जो वेल्डिंग क्वालिटी होती है आर्क वेल्डिंग के कंपैरिजन में Submerged Arc Welding में वो बढ़िया होती है।
Electric arc welding के केस में ओवरहेड वेल्डिंग करना पॉसिबल है, जबकि Submerged Arc Welding सिर्फ फ्लैट वेल्डिंग तक ही सीमित है। आर्क वेल्डिंग को करते समय ज्वाइंट और वर्क पीस के ऊपर वेल्ड स्पैटर बन जाते हैं, जबकि Submerged Arc Welding के दौरान वेल्ड स्पैटर नहीं बनते। आर्क वेल्डिंग प्रोसेस में वेल्डिंग स्पीड कम होती है, जबकि Submerged Arc Welding में वेल्डिंग स्पीड ज़्यादा होती है। आर्क वेल्डिंग को करते समय स्मोक, फ्लैश या स्पार्क बनते हैं, जबकि Submerged Arc Welding में स्मोक, फ्लैश व स्पार्क फॉर्मेशन पूरी तरह से एलिमिनेट हो जाते हैं। Electric Arc Welding में थिन व थिक सीट को वेल्ड करना पॉसिबल होता है, जबकि Submerged Arc Welding में पाँच एम एम थिकनेस से कम की प्लेट को वेल्ड नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में बात की Electric Arc Welding और Submerged Arc Welding के बीच में क्या डिफरेंस होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।